हेलो डियर मूवी लवर्स, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आपका आज की नई और रोमांचक भरी मूवी की स्टोरी के साथ। आज हम marval सिनेमैटिक यूनिवर्स की Thor मूवी को एक्सप्लेन करने वाले हैं। अगर आप इस यूनिवर्स की पूरी स्टोरी को शुरू से समझना चाहते हैं तो पिछली मूवीज के लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जिन्हें देखने के बाद आप आगे की marval सिनेमैटिक यूनिवर्स की सभी मूवीज से कनेक्ट कर पाएंगे। तो अब बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। फिल्म की शुरुआत में हमें marval सिनेमैटिक यूनिवर्स की पिछली आयरन मैन मूवी के पोस्ट क्रेडिट सीन को दिखाया जाता है, जहां शील्ड के एजेंट फील कोल्सन को Thor का हथौड़ा जमीन पर पड़ा हुआ मिला था। वहीं हमें जेन फोस्टर नाम की एक वैज्ञानिक को दिखाया जाता है, जो अपने साथियों के साथ एक अनजाने सिग्नल का पता लगाने के लिए सुनसान जगह आ गए थे। वहीं उन्हें आसमान में एक अजीब तरह की लाइट दिखाई देती है। उसी वक्त जेन की कार से एक आदमी आकर टकरा जाता है, जो कोई और नहीं बल्कि Thor ही होता है। यहाँ से हमें स्टोरी को हजारों साल पीछे से दिखाया जाता है, जब हमारी गैलेक्सी के दूसरे ग्रह यूथनहाइम का राजा अर्थ पर अपने हथियार की मदद से तबाही मचा रहा था, जो पूरे ब्रह्मांड पर राज करना चाहता था। तब अर्थ को लोफी के आतंक से बचाने के लिए एक दूसरे ग्रह एसगार्ड के राजा ओडिन अर्थ पर आते हैं। एसगार्ड हमारे सौरमंडल का सबसे शक्तिशाली ग्रह है, जहां के लोग हजारों साल तक जीते हैं। ओडिन और यूथनहाइम के राजा लोफी के बीच एक घमासान युद्ध होता है, जिसमें यूथनहाइम को ओडिन के सामने घुटने टेकने पड़ते हैं, जिसके बाद ओडिन यूथनहाइम को एक शर्त पर छोड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं कि इसके बाद वो कभी भी किसी ग्रह पर जाकर तबाही नहीं मचाएगा। साथ ही ओडिन यूथनहाइम के शक्तिशाली हथियार को भी अपने कब्जे में ले लेते हैं, जिसके बिना लोफी कुछ भी नहीं कर सकता था। ओडिन के अर्थ से जाने के बाद वो यहाँ के लोगों के लिए देवता बन जाते हैं, जो आज के समय के लोगों के लिए केवल किसी कहानी की तरह बनकर रह गए हैं। वहीं अब हमें एसगार्ड को दिखाया जाता है, जहां आज ओडिन के बेटे Thor को एसगार्ड का नया राजा घोषित किया जा रहा है। ओडिन के दो बेटे हैं, जिनमें लोकी Thor का छोटा भाई है। दोनों में Thor सबसे ज्यादा शक्तिशाली है। वहीं लोकी के पास कई तरह की जादुई शक्तियां हैं जो उसने अपनी मां से सीखी हैं। जब Thor के राजा बनने के लिए एसगार्ड के सभी लोगों को बुलाया जाता है, उसी का फायदा उठाकर फ्रोस्ट जायंट अपने हथियार पाने के लिए एसगार्ड के खुफिया तहखाने में पहुंच जाते हैं। लेकिन ओडिन ने वहां की सुरक्षा के लिए डिस्ट्रॉयर नाम के एक रोबोट को तैनात किया हुआ था। डिस्ट्रॉयर उनमें से कुछ को मार देता है और बाकी वहां से भाग जाते हैं। तभी वहां ओडिन, Thor और लोकी भी पहुंच जाते हैं। Thor यूथनहाइम की इस हरकत से बहुत गुस्सा होता है, इसलिए वो ओडिन से यूथनहाइम जाने की इजाजत मांगता है, जिससे वो उन्हें सबक सिखा सके। लेकिन ओडिन उसे इसकी मंजूरी नहीं देते। तभी लोकी के उकसाने पर Thor अपने साथियों के साथ ओडिन को बताए बिना ही यूथनहाइम पहुंच जाता है, जहां उन्हें यूथनहाइम के राजा लोफी की पूरी सेना का सामना करना पड़ता है। लेकिन फ्रोस्ट जायंट वहां काफी तादाद में थे, इसलिए वो उन्हें हराने में नाकामयाब होते हैं। लोफी उन्हें खत्म करने की कोशिश करता है कि तभी ओडिन वहां पहुंच जाते हैं और लोफी से उसके बेटे की हरकत के लिए माफी मांगते हैं, क्योंकि Thor की वजह से एसगार्ड और यूथनहाइम के बीच जो समझौता हुआ था वो अब टूट चुका था, लेकिन Thor को फिर भी अपनी गलती का एहसास नहीं था, जिसके बाद ओडिन Thor से उसकी सारी पावर्स छीन लेते हैं और उसे बायफ्रोस्ट के जरिए अर्थ पर भेज देते हैं। साथ ही वो Thor के हथौड़े मियोलनियर को भी ये कहकर अर्थ पर भेज देते हैं कि जो भी इस हथौड़े के लायक होगा उसमें Thor की शक्तियां आ जाएंगी। और अब कहानी वहीं पर आ जाती है जब Thor जेन फोस्टर की कार से टकराया था। Thor की जब आंख खुलती है तो वो किसी हॉस्पिटल में था, जहां अब उसके पास ना तो उसकी पावर्स थी और न ही उसका हथौड़ा। Thor किसी तरह वहां से भाग जाता है। वहीं हमें Thor के हेमर को दिखाया जाता है, जिसे देख लोग काफी हैरान थे, क्योंकि कई लोग उस हथौड़े को उठाने की कोशिश करते हैं लेकिन कोई भी उसे हिला भी नहीं पाता। जब शील्ड को उसके बारे में पता चलता है तो वो उस जगह को अपने कब्जे में कर लेते हैं जिससे वो उस हथौड़े की जांच कर सकें। साथ ही वो लोग जेन के सारे सामान को भी अपने कब्जे में कर लेते हैं जो इस पूरे मामले पर रिसर्च कर रही थी। जेन का मानना था कि अर्थ और दूसरी दुनिया के बीच आने जाने का एक रास्ता है जो किसी वार्महोल की तरह काम करता है। Thor को भी ये पता चल जाता है कि उसका हथौड़ा जमीन पर ही वहां से कुछ दूरी पर है। Thor वहां जाना चाहता था, जिसमें जेन उसकी मदद करती है। जेन उसे लेकर वहां पहुंच जाती है जहां शील्ड Thor के हथौड़े पर रिसर्च कर रहे थे। किसी तरह Thor सबसे बचते हुए अपने हथौड़े के पास पहुंच जाता है और उसे उठाने की कोशिश करता है, लेकिन वो चाह कर भी उसे नहीं उठा पा रहा था, क्योंकि उसके पिता ओडिन ने Thor से उसकी सारी शक्तियां छीन ली हैं और उस हथौड़े को केवल वो ही उठा सकता है जो उसके काबिल हो। लेकिन Thor अपने घमंड की वजह से अपनी योग्यता भी खो चुका है, जिसके बाद वो आसमान की तरफ जोर जोर से चीखने लगता है और फिर शील्ड के लोग उसे गिरफ्तार कर लेते हैं। अब एसगार्ड में लोकी यूथनहाइम के हथियार को जैसे ही छू कर देखता है तो उसका शरीर नीला पड़ जाता है, यानी कि लोकी भी एक फ्रोसजाइंट है। उसी वक्त ओडिन लोकी को सारी बात बताते हैं कि आज से हजारों साल पहले तुम हमें यूथनहाइम पर जंग के दौरान मिले थे, तब से हमने तुम्हें अपने बेटे की तरह प्यार दिया है। लेकिन लोकी उनसे कहता है कि आपने जरूर अपने फायदे के लिए ही उसका लिया होगा, इसीलिए आपने Thor को एसगार्ड का राजा बनाया, क्योंकि मैं तो आपका असली बेटा हूं ही नहीं। तब ओडिन उसे कहते हैं कि ऐसा बिल्कुल नहीं है, तुम्हें हमने जब पहली बार देखा था तो हमें लगा था कि तुम यूथनहाइम और एसगार्ड के बीच शांति बहाल करने में मदद कर सकते हो। लेकिन लोकी फिर भी ओडिन की किसी बात का यकीन नहीं करता। Thor को एसगार्ड से निकालने और लोकी को सच्चाई पता चीन के बाद ओडिन को गहरा सदमा लगता है, जिससे वो ओडिन स्लिप में चले जाते हैं, जिससे वो खुद को रिकवर कर सकें। इस बात का फायदा उठाकर लोकी एसगार्ड का राजा बन जाता है। उसके बाद वो अर्थ पर Thor को जाकर झूठ बोलता है कि हमारे पिता ओडिन अब नहीं रहे, तुम्हारे एसगार्ड से जाने के बाद उन्हें गहरा सदमा पहुंचा, जिससे उनकी मृत्यु हो गई। जिसके बाद Thor को अपनी गलती का एहसास होता है। Thor एसगार्ड आना चाहता था, लेकिन लोकी उसे बताता है कि यूथनहाइम और एसगार्ड के बीच इसी बात पर समझौता हुआ है कि तुम कभी भी एसगार्ड नहीं जा सकते। इतना कहकर लोकी वहां से चला जाता है। उसके बाद एरिक सेल्विक, जो कि जेन फोस्टर के साथी हैं, वो शील्ड को Thor की नकली आईडी दिखाकर उसे वहां से बाहर निकाल लेते हैं और फिर Thor उनके साथ रहने लगता है। ऐसी बीच Thor और जेन एक दूसरे को चाहने लगते हैं। Thor जेन को अपनी दुनिया के बारे में बताता है कि वो एसगार्ड का राजा बनने वाला था, लेकिन अब वो अपनी बेवकूफी की वजह से अर्थ पर फंसा हुआ है। वहीं दूसरी तरफ लोकी यूथनहाइम के हथियार की मदद से एसगार्ड के रक्षक हाइमडाल को बर्फ में जमा देता है और बाइफ्रोस की मदद से यूथनहाइम पहुंच जाता है। वहां वो यूथनहाइम के राजा लोफी से मिलता है, जो उसका असली पिता भी है। लोकी लोफी से एक सौदा करता है कि तुम एसगार्ड जाकर ओडिन को खत्म कर दो, उसके बाद मैं राजा बन जाऊंगा और फिर मैं तुम्हें मिडगार्ड यानी अर्थ को बर्बाद करने की आजादी दे दूंगा। लोफी भी उसकी बात पर राजी हो जाता है। वहीं एसगार्ड में Thor के साथियों को लोकी की सच्चाई का पता चल जाता है, जिसके बाद वो अर्थ पर Thor को ढूंढने आ जाते हैं। वो लोग Thor को बताते हैं कि तुम्हें लोकी को रोकने के लिए एसगार्ड वापस चलना होगा, लेकिन Thor उनसे कहता है कि मैं अब वहां नहीं जा सकता क्योंकि मेरी वजह से मेरे पिता की जान गई। तब वो Thor को समझाते हैं कि ओडिन अब भी जिंदा है और वो लोकी है जो उन्हें मारना चाहता है, जिसे सुनकर Thor को बहुत गुस्सा आता है। वहीं लोकी को जब ये पता चल जाता है कि Thor को उसकी सच्चाई का पता चल चुका है, तो वो उन्हें मारने के लिए अर्थ पर एसगार्ड के हथियार डिस्ट्रॉयर को भेज देता है। डिस्ट्रॉयर का मुकाबला करने के लिए Thor और उसके साथी उस पर टूट पड़ते हैं, लेकिन डिस्ट्रॉयर काफी शक्तिशाली होने की वजह से उन्हें घायल कर देता है। अब Thor अपने दोस्तों को बचाने के लिए डिस्ट्रॉयर के सामने जाकर खड़ा हो जाता है और लोकी से कहता है कि तुम्हारी दुश्मनी मुझसे है, इसलिए मेरे दोस्तों को कुछ मत करो। जिसके बाद लोकी डिस्ट्रॉयर से Thor पर हमला कर देता है, जिससे Thor घायल होकर काफी दूर जाकर गिरता है। उसकी धड़कन भी धीरे धीरे बंद होने लगी थी। तभी अचानक Thor का हथौड़ा हिलने लगता है। Thor ने अपने दोस्तों को बचाने और एसगार्ड के प्रति अपनी योग्यता साबित कर दी थी, इसलिए उसका हथौड़ा अपने आप Thor के पास आ जाता है और उसे अपनी सारी शक्तियां वापस मिल जाती हैं। जिसके बाद Thor आसानी से डिस्ट्रॉयर को हरा देता है। वहीं लोकी तब तक यूथनहाइम के लोगों को एसगार्ड में ले आता है और लोफी को ओडिन के पास भेज देता है, लेकिन उसके ओडिन को मारने से पहले ही लोकी खुद लोफी को मार देता है। दरअसल लोकी खुद को अपने पिता ओडिन के सामने अपनी योग्यता साबित करना चाहता था, जिससे वो उनकी नजरों में Thor से बड़ा बन सके। Thor भी अपने पिता को बचाने के लिए एसगार्ड आने के लिए हाइमडाल को आवाज लगता है, जो अब तक बर्फ में जमा हुआ था, लेकिन Thor की आवाज सुनते ही वो बर्फ से आजाद हो जाता है और Thor को वापस एसगार्ड ले आता है।
Thor सीधा अपने पिता के कक्ष में पहुंच जाता है, जहां उसका सामना लोकी से होता है। तब लोकी Thor को अपना शैतानी प्लान समझाता है कि मैं बायफ्रोस्ट की मदद से यूथनहाइम को पूरी तरह खत्म कर दूंगा, जिसके बाद ओडिन को मुझ पर नाज होगा। लेकिन Thor लोकी को समझाता है कि पिताजी ऐसा कभी नहीं चाहेंगे। Thor भी अब पहले से बदल चुका था। Thor कहता है कि हम सभी नौ ग्रहों के भगवान हैं और उनकी रक्षा करना ही हमारा कर्तव्य है। लेकिन लोकी फिर भी Thor की कोई बात नहीं सुनता। वो Thor को चकमा देकर बायफ्रोस्ट को ऑन करके यूथनहाइम की तरफ मोड़ देता है, जिससे यूथनहाइम कुछ ही देर में खत्म हो सकता था। Thor लोकी को उसे बंद करने के लिए कहता है, लेकिन लोकी उसकी बात नहीं सुनता, जिसके बाद Thor उस ब्रिज को ही तोड़ देता है जिससे बायफ्रोस्ट को ऊर्जा मिलती है। उसके धमाके से Thor और लोकी गहरी खाई के पास लटक जाते हैं। तभी ओडिन वहां आकर Thor को पकड़ लेते हैं, जो लोकी को पकड़े हुए था। लोकी ओडिन से कहता है कि मैं कर सकता था। तब ओडिन उसे कहते हैं कि नहीं, जिसे सुनते ही लोकी समझ जाता है कि ओडिन उससे खुश नहीं है और फिर लोकी अपना हाथ छोड़ देता है, जिससे वो अंतरिक्ष की गहराइयों में खो जाता है। Thor को लोकी के मरने का काफी दुख होता है। उसके बाद ओडिन Thor की काबिलियत देखकर उससे काफी खुश थे और वो Thor को एसगार्ड का राजा बनने के लिए कहते हैं, लेकिन ओडिन से कहता है कि ये अभी सही समय नहीं है। Thor जेन को मिस कर रहा होता है क्योंकि बायफ्रोस्ट के नष्ट हो जाने से वो अर्थ पर नहीं जा सकता था। इसी के साथ ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है। उसके बाद फिल्म के क्रेडिट सीन में हमें एरिक सेल्विक को दिखाया जाता है, जिसके पास शील्ड के डायरेक्टर निक फ्यूरी आते हैं और उन्हें वो टेसरेक्ट क्यूब दिखाते हैं जो हमें कैप्टन अमेरिका मूवी में दिखाया गया था। फ्यूरी उनसे उस पर रिसर्च करने के लिए कहते हैं। वहीं पर हमें लोकी की छाया को दिखाया जाता है जो अभी भी जिंदा था। वो एरिक को अपने वश में कर लेता है और इसी के साथ ये वीडियो यहीं पर खत्म होती है। तो मिलेंगे आपसे अगली मूवी की स्टोरी के साथ। हमारे साथ बने रहने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन जरूर करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तब तक के लिए जय हिंद।